हरे Krishna, मेरा नाम है Dr Prateek chauhan और आज मैं यहाँ बात करूँगा Hydroquinone के बारे में। Hydroquinone क्या चीज़ है, आप में से सभी लोग इससे जानते होंगे, इससे फैमिलियर होंगे, लेकिन यहाँ जो मैं आज आपको इस क्रीम के बारे में, इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दूंगा, वो शायद ही पहले कभी आपने सुनी होगी या फिर ये जानकारी शायद ही कभी किसी ने आपको दी होगी। पहली बात तो ये स्किन लाइटनिंग के यूज़ में आता है, जैसे कि अगर आपको मेलाज्मा है, कोलाज्मा है, हाइपर पिगमेंटेशन है, चेहरे पर झाइयाँ हैं, चेहरा काला है आपका, तो ये डॉक्टर डर्मेटोलॉजिस्ट आपको ये प्रेस्क्राइब करता है ताकि आपकी स्किन लाइट हो जाए। दूसरा, यदि आप किसी मेडिकल पे जाते हैं तो, तो भी मेडिकल वाला आपको यही प्रेस्क्राइब करेगा, यानी कि जो बड़े से बड़ा डर्मेटोलॉजिस्ट आपको ये प्रेस्क्राइब कर रहा है वही चीज़ आपको एक साधारण सा मेडिकल वाला भी प्रेस्क्राइब करेगा। और यदि आप किसी अनपढ़ डॉक्टर के पास में जाते हैं तो वो भी आपको यही क्रीम, यही साल्ट प्रेस्क्राइब करेगा। हाँ, बस फ़र्क इतना होगा कि एथिकल और जेनरिक में फ़र्क होगा कि हो सकता है कि जो डर्मेटोलॉजिस्ट है वो आपको पाँच सौ छः सौ रुपये की क्रीम प्रेस्क्राइब कर दे और जो गांव का जो डॉक्टर है, यानी कि हो सकता है कि बिना पढ़ा लिखा डॉक्टर आपको सौ डेढ़ सौ रुपये वाली क्रीम प्रेस्क्राइब कर दे और मेडिकल वाला भी सौ डेढ़ सौ रुपये वाली क्रीम प्रेस्क्राइब कर दे। तो क्या फ़ायदा होता है इसका? क्या वाकई में इसका फ़ायदा होता है कि या इसका नुकसान होता है? क्या वाकई में झाइयों ख़त्म कर देती है? तो चलिए आज मैं इसी के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ और इसी के बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो ये मेन चीज़ है, ये स्किन ब्लीचिंग एजेंट है, यानी कि स्किन को लाइट ये करता है। इसको हम कहते हैं बेंजीन वन, इसका दूसरा नाम है बेंजीन वन, और ये एक फिनोल टाइप का एसिडिक एजेंट है, यानी कि ये जो हाइड्रो, Hydroquinone है इसके अंदर एसिड होता है, यानी कि इसका जो पीएच वैल्यू है इसकी एसिड है। लेकिन ये जो एसिड है उस तरह का एसिड नहीं है, ये एक वीक टाइप का एसिड है। आप देखते हो ना कि अगर एसिड आपके हाथ पे लग जाए या अगर एसिड चेहरे पे लग जाए तो चेहरा झुलस जाता है, लेकिन ये उस टाइप का भयानक भयानक एसिड नहीं है, लेकिन ये उससे लो कैटेगरी का एसिड है, लेकिन है ये एसिड ही। चलिए इसके बारे में और सुनिए। 2006 में ये जो एफडीए है, यानी कि फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, और ये यूनाइटेड स्टेट में है, 2006 में इसको बैन किया गया था सभी देशों में। क्यों बैन किया गया था? क्योंकि एडल्ट लोगों के ऊपर और चूहे के ऊपर जब इसकी स्टडी की गई Hydroquinone की, तो उसमें पाया गया कि इसको लगातार यूज़ करने के बाद में ट्यूमर बनने की संभावना सबसे ज़्यादा हो जाती है और थायराइड फोलिकुलर सेल हाइपरप्लेशिया यानी कि सिंपल थायराइड का कैंसर होने की संभावना सबसे ज़्यादा हो जाती है। लुकीमिया यानी कि ब्लड कैंसर होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। हेपेटोसेल्यूलर एडिनोमास यानी कि आपका लीवर कैंसर होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है और रीनल ट्यूबल सेल एडिनोमास यानी कि आपके किडनी कैंसर होने की संभावना अधिक हो जाती है। और चलो मान लो कि किडनी कैंसर आपको हो भी ना, लीवर कैंसर आपको ना हो, ब्लड कैंसर आपको ना हो और या फिर थायराइड कैंसर आपका ना हो सिंपल लैंग्वेज में, तो इनके फंक्शन तो डिस्टर्ब हो ही सकते हैं हल्के फुल्के। जैसे मान लीजिए अगर आप ये क्रीम बहुत एक्सेस में लगातार यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपका थायराइड का फंक्शन बिगड़ जाए। और चलो वहाँ तक भी बात नहीं पहुँचती कि थायराइड का फंक्शन आपका बिगड़े। पहली बात, ये आपकी स्किन को जला देता है क्योंकि इसका जो पीएच वैल्यू है, इसकी पीएच वैल्यू एसिड है और आप सभी जानते हैं कि यदि तेज़ाब चेहरे पे लगाया जाता है या तेज़ाब जिन लोगों को पड़ता है उनके चेहरे की स्थिति क्या हो जाती है। आप में से बहुत लोगों ने इसका उपयोग किया होगा, इसलिए आप लोगों को पता है कि ये क्या काम करता है। ठीक है। अच्छा, मैंने कुछ डॉक्टर्स से मैंने बात की जो डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर हैं और कुछ वेबसाइट में मैं गया जो बड़ी बड़ी वेबसाइट है, तो उन्होंने यही कहा कि यदि डर्मेटोलॉजिस्ट आपको ये प्रेस्क्राइब करता है और ये आपको देता है तो वो ये जानता होगा कि ये आपको फ़ायदा ज़्यादा करेगा और नुकसान कम करेगा। यानी कि वो ये बात जानता है कि ये नुकसान करेगा, लेकिन उस नुकसान के बदले आपको ये फ़ायदा ज़्यादा करेगा। अब भाई मेरी समझ से बात बाहर है कि जो चीज़ आपको कैंसर पैदा कर सकती है, थायराइड का, लीवर का, किडनी का ट्यूमर पैदा कर सकती है और आपको ब्लड कैंसर दे सकती है, केवल त्वचा को साफ करने के लिए अगर उसको यूज़ किया जाए तो ये चीज़ मेरी समझ से बाहर है। ऐसा उन्होंने कहा, ऐसा उन्होंने लिखा। ये चीज़ आप जाके विकीपीडिया पे चेक कर सकते हैं और द नेचर एक पत्रिका है, वहाँ चेक कर सकते हैं, N C B I dot com पर आप चेक कर सकते हैं और ये जो national food and drug administration of health है वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। अच्छा, उन्नीस सौ बयासी में एफ डी ए ने ही, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने ही इसको अप्रूव किया था कि ये सेफ़ है और ह्यूमन के लिए पूरी तरह से सेफ़ है। लेकिन एन टी पी यानी कि नेशनल टॉक्सिकोलॉजी प्रोग्राम में जब इसके ऊपर रिसर्च किया गया तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये सेफ़ नहीं है, ये ह्यूमन के लिए बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक है, यानी कि ये जहर है ह्यूमन के लिए। अगर वो ओरली इसको लेता है तो, और यदि वो एक्सटर्नली इसको लगाता है तो, दोनों रूप से ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है।
2006 में इसको बैन किया गया था सभी देशों से। अब मुझे बात समझ में नहीं आती कि डर्मेटोलॉजिस्ट को तो पता है, जो बड़े से बड़े डर्मेटोलॉजिस्ट हैं उनको तो ये चीज़ पता है कि ये चीज़ कैंसर तक पैदा कर सकती है, और यार उनके पास तो त्वचा के पेशेंट की कोई कमी नहीं है ना, उनके पास तो दो मिनट का समय भी नहीं होता कि वो सांस ले सकें, दो मिनट का समय भी नहीं होता पेशेंट को वो देख सकें, फिर वो पेशेंट को ये प्रेस्क्राइब क्यों करते हैं जबकि उनके पास तो हज़ारों केस आते हैं। अच्छा, डर्मेटोलॉजिस्ट ने आपको क्रीम प्रेस्क्राइब किया और एक गांव का एक अनपढ़ डॉक्टर भी आपको यही क्रीम प्रेस्क्राइब करता है, तो दोनों में अंतर क्या रहा? आपको एक पढ़ा लिखा डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर भी आपको ये प्रेस्क्राइब कर रहा है फीस लेके अपनी, और आपको एक अनपढ़ डॉक्टर भी यही प्रेस्क्राइब कर रहा है, तो दोनों में यार अंतर क्या रहा? और डर्मेटोलॉजिस्ट को तो चलो ये बात पता है कि इससे कैंसर भी हो सकता है, लेकिन यार कम से कम उस अनपढ़ डॉक्टर को तो ये बात नहीं पता, तो इसमें तो उस बेचारे की कुछ गलती है ही नहीं ना। तो बड़ी गलती किसकी है, बड़ा पाप किसने किया? आपके साथ में, आपकी त्वचा के साथ में, ये खुद आप अंदाजा लगा लीजिए। तो Hydroquinone आप में से बहुत सारे लोगों ने उपयोग किया होगा, ठीक है, ट्रेटिनोन प्लस Hydroquinone. आपको पता है कि इससे क्या साइड क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं और आपको पता है कि ये क्या करता है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। पिछली वीडियो में भी मैंने बताया था कि ट्रेटिनोन क्या क्या करता है, तो ये Hydroquinone भी यही सेम काम करता है। और मुझे एक पेशेंट भी आज तक नहीं मिला कि जिसकी झाइयाँ, हाइपर पिगमेंटेशन, मेलाज्मा, कोलाज्मा, फ्रैकल्स और झुर्रियाँ इस क्रीम को लगाने से ठीक हुई हों जैसे कि दावा करती हैं। बहुत पहले मैंने कहीं पढ़ा था कि फार्मास्यूटिकल्स कंपनियां क्योर क्रिएट नहीं करती। Pharmaceuticals companies does not create cures, it create customers. ठीक है, अगर वो क्योर क्रिएट कर देंगी तो फिर आप उनके पास में सामान कैसे खरीदोगे, है ना। जैसे मान लीजिए उन्होंने कोई आपको ऐसा कोई प्रोडक्ट दिया कि जिससे आपकी झाइयाँ ठीक हो गई, फिर तो आप उनके पास में दोबारा जाओगे नहीं ना, है ना। तो फिर वो क्योर क्यों क्रिएट करें, वो अपने बिजनेस पे इफेक्ट क्यों डालें। दूसरी बात, ये जो अब जैसे ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज़ है, इनका भी ये चीज़ है। आपका डॉक्टर या थायराइड है, अब जैसे आपको थायराइड हुआ, डायबिटीज़ हुई, ब्लड प्रेशर हुआ, आपका डॉक्टर जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होता है असल में, जैसे डायबिटीज़ का कोई स्पेशलिस्ट डॉक्टर है, वो करेगा ये जो ये गोली है जी, ये सारी उम्र खाओ आप। आप किसी अनपढ़ डॉक्टर के पास में जाते हो, एक्सपीरियंस तो उसको भी है ना, वो भी यही कहा जी ये गोली है जी सारी उम्र खाओ आप। दोनों में अंतर क्या रहा? जब अल्टीमेटली सारी जांच करा के सारी बातें सुन के उसने भी आपको यही कहना जी ये गोली है सारी उम्र खाओ, एक अनपढ़ डॉक्टर ने भी आपकी बात सुन के यही कहना जी ये गोली है सारी उम्र खाओ, दोनों में फ़र्क फ़र्क क्या रहा? मुझे तो बात समझ में नहीं आती कि दोनों में फ़र्क क्या है। यही बात डायबिटीज, यही बात ब्लड प्रेशर की भी है, यही बात थायराइड की भी है, और थायराइड की तो गिनी चुनी गोलियाँ आती हैं, वही आपको अनपढ़ डॉक्टर दे रहा है, झोला छाप डॉक्टर दे रहा है, और वही आपको स्पेशलिस्ट डॉक्टर दे रहा है जो थायराइड का स्पेशलिस्ट डॉक्टर है।
दोनों में तो मुझे अंतर समझ में नहीं आता कि दोनों में अंतर क्या है। हाँ, इतना हो सकता है कि जो आ, कुछ अंतर नहीं है यार, क्योंकि इतना एक्सपीरियंस तो एक अनपढ़ डॉक्टर को भी हो जाता है जो इस तरह के पेशेंट देखता है, हो जाता है उनको। और आप ये सभी लोग जानते हैं और आप ये जानते हैं अपने मन के अंदर कि जो भी मैं बात कह रहा हूँ वो बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ठीक है। तो फार्मास्यूटिकल्स कंपनियाँ कभी भी क्योर क्रिएट नहीं करती हैं, वो कस्टमर क्रिएट करती हैं। अब यार ये बात मेरी समझ से परे है कि जब ये क्रीम इतना ज़्यादा साइड इफेक्ट करती है तो फिर ये हिंदुस्तान की सरकार इसको चला क्यों रही है? और ये जो ऊपर जो सिस्टम में लोग बैठे हुए हैं, ये लोग क्या अंधे हैं, उन्हें दिखाई नहीं देता कि इतनी सारी माताओं बहनों के बहनों के चेहरे झुलस गए हैं इस क्रीम को लगाने के बाद में, इन क्रीमों को लगाने के बाद में इतनी सारे माताएं बहनाएं बहनें रो रही हैं बैठ के। और चलो आपको तो नहीं पता ना कि ये चीज़ें होते हैं, और ये चीज़ डॉक्टर को पता, और ये डॉक्टर का फ़र्ज होता है कि वो आपको ना दे, लेकिन फिर भी वो जानबूझ के देता है, क्यों? अब प्रश्न ये है। चलिए जो हुआ सो हुआ, आगे इसको मत लगाइए। और अगली वीडियो में मैं एक आपको नया तरीका बताऊंगा कि यदि आपका चेहरा झुलसा हुआ है, यदि आपको मेलाज्मा है, तो बिल्कुल एक नया तरीका मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और बेल आइकन पर क्लिक करना बहुत ज़रूरी है। तो अपना एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस आप शेयर कीजिए। यदि आपका चेहरा झुलसा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, लोगों को मना कीजिए कि क्रीम उपयोग मत करना, ठीक है। और यदि आपका क्रीम के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जिस चीज़ से आपके ठीक हुए हैं यार, वो भी आप शेयर कीजिए कि किस चीज़ से आपके क्रीम के साइड इफ़ेक्ट ठीक हुए हैं, वो भी आप हमें ज़रूर बताइए। और यदि किसी क्रीम से अगर आपको फ़ायदा हुआ है तो उस क्रीम का नाम भी मुझे मेंशन कर दीजिए, ज़रा मैं भी तो देखूं कि ऐसा कौन सा क्रीम है जो कि लोगों को फ़ायदा करता है, है ना। तो चलिए ये वीडियो थी आज के लिए। आशा करता हूँ कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी। और गवर्नमेंट को कुछ नहीं लेना देना, उसको तो सिर्फ पैसों से मतलब होता है, ठीक है। अब फार्मास्यूटिकल्स कंपनी उनको पैसे दे रही हैं, वो लोग आपसे पैसा लेना है, है ना। भले ही चाहे चीज़ आपके नुकसान के लिए हो, भले ही चीज़ आपको गुमराह कर रही हो, लेकिन आपको देने से मतलब। अब जैसे एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है टिकटॉक, ये चाइना के अंदर बैन है, चाइना के अंदर लोग इसको यूज़ नहीं करते क्योंकि पता है कि ये नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ है, कि चाइना आपका पर्सनल डाटा को हैक कर सकती है, कभी भी आपके पर्सनल डाटा को चुरा सकती है। और यही बात अगर मुझे किसी पड़ोसी मुल्क से दुश्मनी निकाल, मुझे अपने पड़ोसी से दुश्मनी निकालनी हो तो मैं उसके बच्चों को बिगाड़ दूंगा, ठीक है। और आपको बड़े अच्छे से पता है कि टिकटॉक ने हमारे हिंदुस्तान के साथ में क्या किया है, लड़कों के साथ में क्या किया है, लड़कियों के साथ में क्या किया है, बहुत अच्छे से पता है। लेकिन फिर भी गवर्नमेंट इसको बैन नहीं कर रही है। और जिन लोगों ने इंस्टॉल किया हुआ है, जो इस चीज़ को देखते हैं, लत पड़ गई है, उनका तो भगवान ही मालिक है। <clears throat> और ये मत सोचना कि मैं ये बात कह रहा हूँ कि जो कैरी मिनाटी की वीडियो जो डिलीट हुई थी या उन्होंने जो किया था उसके बाद में मैं कह रहा हूँ, मैं केवल, मुझे पहले से ही पता था, ठीक है, इस बात को लेके, और मैं केवल ये कह रहा हूँ। अभी मेरे बात इस क्रीम से दिमाग के अंदर आई कि जो चीज़ आपके नुकसान वाली होती है वही चीज़ आपको परोसी जाती हैं और वही चीज़ आप यूज़ करते हो। अच्छा, यूज़ करके भी आप देख, भले, भले ही चाहे लोग आपको मना करें, लेकिन आप ये सोचते हो चल इसको नुकसान हुआ है, मुझे तो नुकसान नहीं होगा ना। अब जैसे कोरोना की बात है, कोरोना के लिए उसको हो गया, मुझे थोड़ी ना होगा। उसके घर में आग लगी है, मेरे घर में थोड़ी ना होगी। उसके घर में चोरी हुई है, मेरे घर में थोड़ी ना होगी। बस इसी भ्रम में आप रह जाते हो और वो आग आपके पास में कब पहुंच जाए आपको पता ही नहीं लगता। ऐसे ही यही चीज़ है टिकटॉक के साथ ही, यही चीज़ है इन क्रीम के साथ भी, यही चीज़ है बाकी चीज़ों के साथ भी। तो चलिए, आशा करता हूँ कि, और जो मैं स्टडी यहाँ करता आपको बताता हूँ, पता तो मुझे होता है, लेकिन मैं पूरे फैक्ट के साथ, पूरे सबूत के साथ और पूरी होम स्टडी के साथ मैं आपको बताता हूँ, ताकि चीज़ें आपको बिल्कुल सही सही पता हों। ठीक है, चलिए, आप सभी खुश रहें और परमात्मा सभी का भला करे।